इस वीडियो का लास्ट ट्वेंटी क्वेश्चन है और यह लास्ट वीडियो होगी जो हम इससे पहले हंड्रेड क्वेश्चन की वीडियो डाल चुका हूँ। आप लोग इस वीडियो को देखिएगा, बहुत अच्छे क्वेश्चन थे और ये भी आगे भी आगे क्वेश्चन आप लोग को अच्छे मिलेंगे। तो इसमें क्वेश्चन नंबर 101 है। Sixteen persona personality factors questionnaire was develop by सोलह व्यक्ति व्यक्तित्व कारक पर्सनालिटी प्रश्नावली विकसित की गई थी किसके द्वारा? कैटल के द्वारा, चार्ल्स पियर्सन के द्वारा और इसाक के द्वारा और जुंग के द्वारा। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही है, ये साइकोलॉजिकल टेस्ट है तो सी सही है। Question number one, option number one सही है, सॉरी वो ऑप्शन नंबर वन सही है। Question number one hundred two है कि फेफड़े की रेसिडुअल वॉल्यूम, रेसिडुअल वॉल्यूम का आयतन कितना होता है? रेसिडुअल अवशेषी, रेसिडुअल का मतलब होता है अवशिष्ट आयु जो यूज नहीं होती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर चार सही है, बारह सौ एम एल, यानी इसका रेंज होता है एक हज़ार से एक हज़ार से बारह सौ, तो लास्ट डिजिट पकड़ते हैं, लास्ट रेंज पकड़ते हैं बारह सौ एम एल। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन, शारीरिक क्रियाओं को सिखाने की सर्वोत्तम विधि है, यानी कि फिजिकल ट्रेनिंग यानी teaching method of physical activity को सबसे अच्छा किससे सिखाया जा सकता है? एक्सप्लेन मेथड, व्याख्या करके, आदेश देके, या व्याख्यान विधि से, या डेमोन्स्ट्रेशन। तो ऑप्शन नंबर फोर सही है, डेमोन्स्ट्रेशन विधि के द्वारा हम फिजिकल एक्टिविटी को अच्छे से सिखा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ चार है, which of the following is software, निम्नलिखित में से कौन सा एक सॉफ्टवेयर है? तो माउस हार्डवेयर है, हार्डवेयर हार्डवेयर में आता है एक्सेल जो आता है सॉफ्टवेयर है, और मॉनिटर हार्डवेयर है, पेन ड्राइव हार्डवेयर है। तो इसमें जो एक्सेल है वो सॉफ्टवेयर है। अब क्वेश्चन नंबर 105 है कि वॉलीबॉल खेल में प्रदर्शन मूल्यांकन हेतु सॉफ्टवेयर प्रयोग किया जाता है। तो सॉफ्ट वॉली प्रयोग किया जाता है, यानी प्रदर्शन का मूल्यांकन करने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है सॉफ्टवेयर? सॉफ्ट वॉली या वॉली इवैल्यूएटर या डाटा वॉली और गेम लीग। तो इसमें ऑप्शन नंबर थ्री सही है, डाटा वॉली प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 106 है, अधिकतम पसीना मौजूद होती है, तो हथेली में, सोल में, आर्मपीट में, फोरहेड में, ये चारों ऑप्शन में चारों जगह हथेली का जो स्वेट ग्लैंड उपस्थित होती है, प्रेजेंट होती है, परंतु हथेली में ज़्यादा होती है। तो ऑप्शन नंबर वन सही है।
अब क्वेश्चन नंबर एक सौ सात की बात करते हैं। The main role of physical education teacher is identify, मतलब कि physical education टीचर का मुख्य रोल क्या है? प्लानर के रूप में, मोटिवेटर के रूप में, लीडर के रूप में, मैनेजर के रूप में। तो ऑप्शन नंबर थ्री सही है, लीडर के रूप में। क्वेश्चन नंबर 108 है, फीफा के नियमानुसार फुटबॉल मैच में कितने खिलाड़ी का स्थापन किया जा सकता है, यानी सब्स्टिट्यूट किया जा सकता है? तो इसमें ऑप्शन नंबर फोर सही है, थ्री फीफा के नियमानुसार। परंतु जब नेशनल मैच होते हैं इसमें सिक्स प्लेयर को सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं नया नियम अनुसार। Reactive method is also called, प्रतिक्रियात्मक विधि को यह भी कहते हैं इसेंट्रिक। इसेंट्रिक मतलब concentric, eccentric muscle contraction. Eccentric का मतलब होता है मसल्स में लेंथ दिखती है, और प्लायोमेट्रिक, प्लायोमेट्रिक जिसमें स्पीड और प्लायोमेट्रिक जिसमें स्पीड और स्ट्रेंथ एड होती है, और कंसेंट्रिक जिसमें मसल कंट्रैक्ट होती है। Isotonic means, isometric means muscle की लेंथ में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर टू सही है, इसको रिएक्टिव मेथड भी बोलते हैं प्लायोमेट्रिक को। क्वेश्चन नंबर 110 है, स्पीडोमीटर मेजर, स्पीडोमीटर से क्या मेजर किया जाता है? डिस्टेंस कवर, कितनी दूरी तय की गई, किकिंग एबिलिटी या स्पीड ऑफ रेफरी, निर्णायक की गति या प्लेयर की गति। तो ये ऑप्शन नंबर फोर सही है, स्पीडोमीटर के थ्रू प्लेयर की गति को मापते हैं, खिलाड़ी की गति को मापते हैं। और क्वेश्चन नंबर 111 है, आइसोटोनिक मांसपेशी क्षमता मापा जाता है। आइसोटोनिक, आइसो मीन्स कुछ, टोन माने तनाव, तनाव दिखता है जिसमें थोड़ी गति दिखती है मसल्स में। तो पुशअप, पुलअप और सीटअप तीनों के द्वारा आइसोटोनिक मस्कुलर इंडुरेंस मापा जाता है। तो ऑप्शन नंबर फोर सही है। क्वेश्चन नंबर 112 है, tactile function is associated with, स्पर्शनीय कार्य संबंधित है तो टेस्ट से यानी स्वाद से, स्पेशल सेंसेस आर्गन से, विशिष्ट ज्ञान अंग से, टचेस से और विजन से, दृष्टि से। तो छूने से टच, टैक्टाइल का मतलब होता है टच, तो ऑप्शन नंबर थ्री सही है। क्वेश्चन नंबर 113 है और मैचिंग the following question है ये, और इसको हम मैच करते हैं। अब दिया है sources of energy during sprint, तो एनारोबिक मेटाबॉलिज्म को कहते हैं। स्प्रिंट के दौरान एनारोबिक मेटाबॉलिज्म होता है, एरोबिक मेटाबॉलिज्म नहीं होता है। एनारोबिक का मतलब एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, जो भी कार्य करते हैं ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में करते हैं तो उसे एनारोबिक बोलते हैं, और जब कार्य ऑक्सीजन के प्रेजेंस में करते हैं तो उसे एरोबिक बोलते हैं।
ऑक्सीजन डिफिशियंसी, जिसको ऑक्सीजन ऋण या ऑक्सीजन डेप्थ कहते हैं। Storage of oxygen in myo muscles, myoglobin एक प्रोटीन होती है जिसके कारण ऑक्सीजन मसल में स्टोर होती है। और रेस्ट बिटवीन एक्सरसाइज, तो इसको रिकवरी पीरियड बोलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर, इसमें ऑप्शन नंबर वन होगा, ऑप्शन नंबर वन सही होगा। क्वेश्चन नंबर 114 है, लोगों को प्रोत्साहित और प्रेरित करने का कार्य कहलाता है। लोगों को प्रोत्साहित और प्रेरित करने का कार्य कौन कर सकता है? तो इवैल्यूएशन, लीडरशिप, पब्लिक रिलेशन और डायरेक्शन। तो ऑप्शन नंबर टू सही है, लीडरशिप कहलाती है, नेतृत्व, लोगों को प्रोत्साहित और, और मोटिवेट करने का कार्य। क्वेश्चन नंबर 115 है, the law of learning has been derived from the study. सीखने के नियमों को प्रतिपादित किया था, किया गया है किससे? बायोकेमिस्ट्री से, ह्यूमन बिहेवियर से, ह्यूमन एनाटॉमी से और बायोलॉजी से। तो सीखने का जो आ, नियम प्रतिपादन किया गया था, किया गया है, वो ह्यूमन बिहेवियर से किया गया है। ऑप्शन नंबर थ्री सही है। क्वेश्चन नंबर 116 है, kinesiology is the study of study which is related. Kinesiology किसका अध्ययन करता है? बॉडी स्ट्रक्चर। बॉडी स्ट्रक्चर नहीं, ये एनाटॉमी करती है। डिजीज, बॉडी फंक्शन और मोशन। तो ऑप्शन नंबर फोर सही है। बॉडी फंक्शन जो दिया है इसमें फिजियोलॉजी के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर 117 है, a good sources of iron, यानी आयरन माने आयरन, आयरन तत्व का अच्छा स्रोत कौन है? शकरकंद, हरी सब्जी, हल्दी और गेहूँ। तो ऑप्शन नंबर इसमें बी सही है, हरी सब्जी में सबसे ज़्यादा आयरन मिलता है। और isokinetic testing measure, isokinetic testing measure, isokinetic से क्या मेजर किया जाता है? आइसो मीन्स कुछ होता है, काइनेटिक मीन्स गति, जिसमें कुछ गति दिखे, आइसोकाइनेटिक। तो joint movement, force without joint यानी जोड़ों के बिना बल, प्रोडक्शन ऑफ हीट उष्मा का उत्पादन, और डी फोर है construction of muscle, contraction of muscle. तो ऑप्शन नंबर फोर सही है। क्वेश्चन नंबर 119 है, खिलाड़ियों के यकृत में ग्लाइकोजन की लगभग मात्रा संचित होती रहती है, लगभग मात्रा संचित रहती है कितना? 330 से 50 ग्राम, एक सौ एक सौ साठ से 180 ग्राम, 70 से 100 ग्राम, हंड्रेड से 120 ग्राम। तो ऑप्शन नंबर फोर सही है, यानी खिलाड़ियों के लीवर में 100 से 120 ग्राम ग्लाइकोजन स्टोरेज होता है। तो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और यह क्वेश्चन रंग दिया है, तो ऑप्शन रंग दिया है, क्वेश्चन सही है, ऑप्शन रंग दिया है। तो लिखा है कि which is not true is the for the research, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में क्या शोध के संदर्भ में नहीं है? तो रिसर्च सिस्टमेटिक यानी कि रिसर्च क्रमबद्ध प्रक्रिया है, शोध समस्याओं पर आधारित होते हैं और रिसर्च एक आर्ट है, कला है और रिसर्च एक साइंटिफिक है। तो ऑप्शन ये चारों सही है, इसमें चारों ऑप्शन सही है, यानी कि रिसर्च की चारों विशेषताएं होती हैं, रिसर्च की चारों विशेषताएं होती हैं। तो इस प्रकार मैं आज कंप्लीट 120 क्वेश्चन को कंप्लीट कराया हूं और आप लोग पूरी वीडियो इससे प्रीवियस वाली वीडियो देखिएगा और सब्सक्राइब करिए चैनल को और कमेंट करिए, सजेशन दीजिए ताकि मैं और अच्छे से अच्छे क्वेश्चन लेकर आऊं और आप लोग के सामने वीडियो बनाकर प्रेजेंट करूं ताकि आपके एग्जाम और स्टडी के लिए हेल्पफुल हो सके। Thanks for watching video.